अठारा साल के लिए में रिसर्च करती आई रही हुई और 1988 में पाका का ध्यान दुआ था और मेरा रिसर्च 1989 में शुरूर हुआ था 1990 में रशिया राज करपूर को दांजली देना चाह रहा था और जितना रिसर्च हुआ था उस वर्क तक उन्हों ने लिया और एक लाग कॉफी चापी रुसी भशावे फिर मेरा रिसर्च जारी रहा चलता रहा धीरे धीरे किताब बनती रही और 2002 में पेंगुन ने अंग्रेजी टेबल टाप का एडिशन को निकाला और आज पांच साल बाद असली किताब आई है जब आम आदमी के लिए एक किताब आई है पॉकिट साइस पेपर बैक किताब जो मार्केट में 95 रुपे में जाएगी और हर रेलवे सेशन पर मिलेगी, हर दुकान पर मिलेगी और उस आदमी के लिए जिसने राज कपूर को राज कपूर बनाया और जो राज कपूर को याद करता है और राज कपूर के बारे और जानना चाहता है मैं प्रातना करती हूँ कि उसे ये किताब और ये बेटी की शद्धानजली पसंदा प्रितु जी जीवन की सचारियों को सुनहरे परदे पर उतारने का जो स्टाइल राज कपूर सहाब का था उसके बारे में आप क्या कहेंगी क्या उन रम्हों का क्या उन जब्वे का जिक्र बहुत जिकर है बच्पन से लेकर आखिर तक और ये भी पता लगता है कि राज कपूर जी वो बहुत इस्तमाल करते थे अपनी फिल्मों में और बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो उनके परसनल एक्सपीरिंसेज हुए हैं बच्पन से लेकर आखिर तक जो उन्होंने सब किदाब आपनी करने जा रहे हैं तो क्या कुछ लमहाद बाटेंगे हैं जो आपके दिल के सब से करीब हैं उनके साथ बिटाए हैं मेरे परसनल लहमा जो पापा के साथ बिटाए गए हो आई थिंक आज दिखिए हमारे साथ नहीं है और मेरी मोस्ट प्राइस पॉजेशन है एक डोली का गीत जो पापा ने मेरे लिए बनाया था जब मेरी शादी हुई थी और वो गीत के जो लवस उन्होंने लिखे थे वो जैसे कि बचपन से लेके जब बच्चे बड़े होते वो जिंदीकी का मैंटर था उसी को हम सुनते देखते बड़े हुए हैं और वो चीज मेरे पास पापा की खुद की अवार्ज में है और मेरे लिए वो प्राइस पोजेशन है पापा की जो आज जबी भी मैं उसे सुनती हूँ उसे देखती हूँ मुझे पापा की याद आती है और बेसिकली मन में तो मैं मानती हूँ राज कपूर इस परसन और नेवर दाए क्या उसी तरह की सफलता प्राप्ति कर पाएंगे जो पिछली तीन पीडियों से वो चली आ रही है वो परंपरा निभा पाएंगे उसे करना ही पड़ेगा अब जब हम बुक रिलीज करेंगे आप देखेंगे मेरा रीसर्च ने ही मुझे पताया है